हेलो स्टुडेंट्स नवभारती परिवार में आपका स्वागत है आज हम हिंदी व्याकरण में संधी के बारे में पढ़ेंगे संधी किसे कहते हैं और संधी के कितने वेद होते हैं तो चलिए हम चैप्टर संधी स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम संधी का अर्थ देखेंग कि संधी किसे कहते संधी क्या होता है तो संधी का आर्थ होता है मेल या जोड़ होता है जैसे सुर जमा इंद्र तो इससे बनका इनको दो शब्दों को जोड़कर क्या बना सूरेंद्र तो देखें यहां पर जो सुर है लास्ट में आ रहा है इसमें ए की दोहनी आ दिये और इ है तो यैं i बनकर ने कि सुरेंद्र तो इसके परीभाशा क्या होगी दो वर्णों के मेल से जो परीवर्टन होता है उसे संदी कहते हैं ये इसकी संदी की परिवाशा है तो चलिए अब संदी विच्षेद क्या होता है संदी के द्वारा बने शब्दों को अलग-अलग करना संदी विच्षेद कहलाता है पहले तो हमने संदी के बारे में देखा कि संधी दो वर्नों के मेल से बनती है, दो वर्नों को जोड के बनती है संधी, और विच्छेत किसे कहते हैं, संधी के द्वारा जो शब्द बने वे हैं, उनको अलग-अलग करना संधी विच्छेत कहते हैं, ठीक है, जैसे हिमाले, अब ये शब्द जुड़ा हुआ है इसका हम विच्छेद करेंगे जैसे हिम जमा आले तो इसका विच्छेद क्या हिम आले सुखार्थ सुख जमा अर्थ तो ये हुआ इसका विच्छेद सुख जमा अर्थ सुखार्थ तो ये हो गया विच्छेद तो हमने देखा संधी की परिवाशा देखी और संदी विच्छेत के बारे में हमने जाना तो चलिए सबसे पहले हम संदी के भेद के बारे में देखेंगे संदी के कितने भेद होते हैं तो हम इनको एक एक करके हम जानेंगे सबसे पहले हम स्वर संदी के बारे में देखेंगे स्वर संदी किसे कहते हैं तो देखिए स्वर संदी के पांच बेद होते हैं एक होता है दिर्ग संदी दूसरा होता है गुण संदी तीसरा होता है व्रद्धी संदी और चोथा होता है यर्ण संदी और पांचवा अयादी संदी ये स्वर संदी के पांच बेद होते हैं इनको हम एक एक करके देखते हैं दिर्ग संदी, तो दिर्ग संदी किसे कहते हैं, जब हरस्व स्वर्ग, हरस्व या दिर्ग A, E, U से परे, क्रमश हरस्व या दिर्ग A, E, U आएं, तो दोनों के मेल से क्रमश दिर्ग A, E, U हो जाते हैं, इसे दिर्ग संदी कहते हैं, यानि कि यहाँ पर जो A, E, U है उसमें अगर दोनों में यह आएं तो यह क्या बन जाते हैं दीरग में A, E, U हो जाते हैं जैसे परम परम में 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 A की द्वनी है और जमा अर्थ तो इसमें A है तो दोनों में A आ रहा है तो यह क्या बन जाएगा परमार्थ आ बन गया इसी तरह से है इसके कुछ और भी उधारण हम देखते हैं देखिए वेद जमा अंत इसमें वेद में A की द्वनी है और अंत में अं है तो यहाँ पर बन जाएगा A यानि कि वेदांत अ जमा ए बराबर A हिम जमा आले हिम आले अब देखिए इसमें A जमा आ तो यह क्या बनेगा A इसी तरह से विद्या प्लस अर्थी विद्या आर्थी अब देखिए इसमें A है आ की द्वनी है और जमा आ तो क्या बनेगा यह A इसी तरह से द्या जमा आनन्द इसमें A जमा आ बनेगा A इसी तरह से मुनी जमा इंद्र अब यहाँ देखिए मुनी जमा इंद्र इसमें जब छोटी E मिलती है यानि कि E जमा इ तो बड़ी E बन जाएगी यह बन जाएगी E यानि मुनी इंद्र गिरी जमा इश यह हो गया गिरी इश अब देखिए यहाँ पर रह में छोटी E है और यहाँ पर आगे बड़ी E है तो यह चोटी E और बड़ी E मिलकर बनेगी बड़ी E यानि कि E इसी तरह से नारी जमा इंदू बड़ी E जमा इ बराबर E नदी जमा इश तो यह हुआ नदीश E जमा इ बराबर E सुक सु जमा उक्ती यानि कि सुक्ती अब देखिए यहाँ पर उ जमा उ तो यह बन गया उ लगू जमा उर्मी तो यह हुआ लगूर्मी देखिए यहाँ पर उ जमा उ तो यह हो गया उ वदू जमा उत्सव अब यहाँ पर देखिए वदू में बड़ी ही है और उत्सा में उ छोटा है तो यहाँ पर बन जाएगा वदूत्स है यानि कि बड़े उ की मात्रा लगेगी यानि उ जमा उ यह हो गया उ भू जमा उर्जा अब यहाँ पर दोनों बड़े बड़ा उ है तो यह बड़ा हू ही रहेगा अब आगे देखिए गुन संदी के बारे में जानेंगे हम गुन संदी क्या होती है आ के बाद में ई या ए किस आने पर वह ए में बदल जाता है यहाँ जहां पर आ के बाद में ई या बड़ी ई आने पर वह क्या बदलेगा ए में बदल जाएगा और उ या उ आने पर ओ में जाता है यानि कि जहां पर ए और आएगा वहाँ पर E में बदल जाएगा और जहां पर O में बदल जाएगा और R में आने पर अरफ हो जाता है इसे हम गुंड संदि कहते हैं जैसे भारत जमाँ इंदू अब यहं पर देखिए अ जमाँ आ रहाए ना तो यह क्या बन गया में बदल गया भारतेंदू इसी तरह से हम इसके उद्वार नों ज्वारा और समझते हैं नर जमाइंद्र नरेंद्र यानि जमाई ए राजा जमाइंद्र तजाजेंद्र आ जमाई कमल जमाईश यानि कमलेश अ जमाई यानि ए उमा जमाईश उमेश आ जमाई ए लोक जमाउक्ती लोकोक्ती अ जमाउ ओ ठीक है आगे इसी तरह से हम और भी उदारर देखते हैं महा जमाउत्सव तो आ जमाउ क्या हुआ ओ नव जमाउड़ा यानि नवोड़ा अ जमाउ ओ ओ महा जमाउर्जा यानि महोर्जा आ जमाउ ओ सब्त जमारिशी तो यहाँ पर क्या हो गया अर में बदल गया ये सब्त रिशी यानि अ जमारी बराबन अर महा जमा अरशी यहनी महरशी तो आ जमा री क्या बना अर जैसे हमने इसकी परिभाशा में देखा था आगी देखिए हम इसकी वरद संदी के बारे में देखते हैं दूसरी संदी कौन से यह वरद संदी तो व्रदी संदी क्या होती है? या आके बाद ए आने पर ए तथा ओ आने पर ओ हो जाता है इसे व्रदी संदी कहते हैं व्रद्धी संदी किसे कहते हैं जहां पर ए या आ के बाद में ए या ए आने पर ए तथा ओ आने पर ओ हो जाता है इससे व्रद्धी संदी कहते हैं जैसे इसका एक उधारन देखते हैं एक जमा एक तो यहां पर ए में बदल गया चलिए उधारन द्वारा इसको और भी समझते ह लोक जमाएशना यानी लोकेशना यहाँ पर देखे अ जमाए तो ए हो गया राज जमाएश्वर्य राज ज ada जमाए तो ये हुआ सदा जमाएव सदेव आ जमाएव देखें जैसे इसमें मातराएं लगी हुई है वैसे हम्ने इसके बनाया अब यहां पे देखिए आ की आ की दुनी है और आगे एश्वर्य, ए है तो यह क्या हुआ? अई हो गया, महेश्वर्य तो आ जमा ए बराबर ए धंत जमा ओष्ट, दन्त ओष्ष्ट अ जमा ओ बराबर ऑُ महा जमा ओजस्वी महोजस्वी, आ जमा ओ बराबर ऑُ परम जमा ओशद परमोशद अ जमा ओ बराबर ओ महा जमा ओशद महोशद अ जमा ओ बराबर ओ तो देखिए यह साइड में जो है अ जमा ओ बराबर ओ यह हमने इसी तरीके से याद करना है और इसको समझना है आगे हम इसको यर्ण संदी के बारे में देखते हैं कि यन संदी क्या होती है यन संदी किसे कहते हैं तो जब ई ई उ और रिशी के बाद कोई अन्यस्वर आ जाए तो ई का यर उ उ का वय और री का रह हो जाता है इसे यन संदी कहते हैं जैसे अती अब देखिए अती में अती में अती जमा अधी तो यहाँ पर अती में बड़ी छोटी ए की मातर है और तो छोटी ए बराबर ए क्या बन गया यह यनि कि अत्य दी आगे देखिए हम अयादी संदी देखते हैं अयादी संदी में ए अई ओ अउ स्वरो का मेल दूसरे स्वरो से हो तो ए का अई ए का आई ओ का आउ तथा ओ का आउ हो जाता है इसे अयादी संदी कहते हैं यानि कि इस संदी में ए आई ओ अउ स्वर का मेल दूसरे स्वरो के हो तो ए का अई हो जाता है ए का आई हो जाता है और ओ का आउ हो जाता है इसे हम अयादी संदी कहते हैं जैसे यहाँ पर चे है, तो यहाँ पर ए की मात्रा है, ए चे, तो चे जमा अन, यहाँ पर अन है, यह की ए के बाद में अ आ रहा है, तो यह हो जाएगा यह, यानी चयन, इसी तरह से आईए, इसके भी और हुदारण देखते हैं, देखिए ने जमा अन, तो यह क्या हो गया, जैसे हमने अभी परिभाशा में इसकी देखा, ए जमा अए, क्या बनेगा अए, गई जमा अक, यहनी गायक, ए जमा अ, तो क्या होगा, आए, ने जमा इका, यहनी नाईका, ए जमा इ, आई, ओ जमा अन, यह हो गया, पवन, तो इसमें अव जमा अव, क्या बनेगा, अव, जमाइत्र, पवित्र, तो इसमें रेखी, ओ जमाई, तो यह अवी बनेगा, तो क्या बना पवित्र, पव जमाईक, पावक, अब यहाँ पे देखी, अउ जमाई, आव बनेगा, नव जमाईक, नाविक तो यहां पे आउ जमाई आवी भो जमाउक भावुक आउ जमाउ आउ तो यह देखे हमने उदारन इसके देखे और समझे अब दूसरा हम देखते हैं व्यंजन संदी पे आते हैं कि व्यंजन संदी किसे कहते हैं तो व्यंजन वर्ण का व्यंजन या स्वर से मेल होने पर जो परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संदी कहते हैं यानि कि जो व्यंजन वर्ण का व्यंजन या स्वर से जो मेल होता है उसका जो परिवर्तन होता है उसे व्यंजन संदी कहते हैं जैसे यहां पे देखे जगत जमाईश है तो यहाँ पर क्या बदल जाएगा परिवर्तल हो जाएगा जगदीश तै है वो द में बदल गया और यी बड़ी एकी मातरा लग गई तो यह उगए जगदीश दूसरा देखी वाख जमाईश तो यहाँ पर जो क है यानि कि इसमें हलंग लगावा है तो यहाँ कर, जमां औ, क्या बनेगा गी, तो ये बन गया वागीश, क्या हलंक लगने की कारण ये आधा है, आगे देखिए, दिख, जमां, अंबर, तो ये हो गया, दिगमबर, क्योंकि कर, जमां, क्या बनेगा ग, यानि दिगमबर, आगे देखिए जगत जमानात तो ये बनेगा जगनात इसी शब्द में जगत का तय व्यंजन है नात का ना भी व्यंजन है इन दोनों के मेल से नया शब्द बना न यहीं कि आदन न फिर पूरा न अत्य यहां व्यंजन का व्यंजन से मेल हुआ है तो ये बनेगा जगनात जैसे हमने अभी परीभाशा में देखा था और समझा था आगे देखिए हम तीसरी देखते हैं विसर्ग संदी विसर्ग संदी क्या होती है विसर्ग किसे कहते हैं तो चलिए विसर्ग का किसी स्वर्ग या वियंजन से मेल होने पर जो परिवर्टन होता है उसे विसर्ग संदी कहते हैं देखे यहाँ पर जो स्वर या विंजन होता है, स्वर या विंजन का जो मेल होता है, उसमें जो परिवर्तन होता है, उसे विसर्ग संदी कहते हैं, देखे धनू जमा टंकार, तो यहाँ परिवर्तन हुआ धनू श्टंकार, दू जमा उप्योग, तो यह हो गया तूर उप्य बच्चो यह आज हमने संधी का चप्टर कंप्लीट किया आपको संधी चप्टर समझ में आ गया होगा अच्छे से और आपको नई समझ में आए तो इसको बार-बार देखिए और इसको रिपीट कीजिए जब तक अब आगे हम आपको नए वीडियो में नए चप्टर के साथ में मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद